अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं सफदर खान kayani। आप देखें मेरे channel voice of kayani। Channel पे आप न्यू हैं, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे। फ्रेंड्स, आज हम pharma के हवाले से बात करेंगे, बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के हवाले से बात करेंगे। यानी आज जो हमारा टॉपिक रहेगा वो X factors होंगे जिसके बारे में हम बात करेंगे। आ, ये X factors क्या होते हैं इसको हम डिफरेंट एंगल से देख सकते हैं, आ, जिसकी बेस पे आप किसी भी इंडस्ट्री में फार्मास्यूटिकल में स्पेशली अगर बात करें तो आप जल्दी ग्रो करेंगे। अगर आपके अंदर ये एक्स फैक्टर हैं पॉजिटिव वे में तो आप इंडस्ट्री में बहुत जल्दी ग्रो करते हैं। मतलब ये वो एक्स फैक्टर हैं जो आपको हेल्प आउट करते हैं इंडस्ट्री में ग्रो करने के लिए। तो हम देखते हैं कि एक्स फैक्टर होते हैं क्या। एक्स फैक्टर बेसिकली इसको हम दो एंगल में, दो पैरा में देख सकते हैं। नंबर ए और बी करके अगर हम बात करते हैं, ए में वो है कि आपकी technical expertise, आप किसी इंडस्ट्रीज़ में कहीं भी जॉब करते हैं, आपकी जो technical expertise जितनी अच्छी है आप उससे अच्छे ग्रो करते हैं, कैटेगरी ए ये। लेकिन कैटेगरी बी जो है वो इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको हम कहते हैं बिहेवियरल attitude. जो आपका आपका attitude, आपका behaviour वो कैसा है। अगर आपकी behaviour ठीक नहीं है और technical expertise आपकी वन टेन परसेंट भी क्यों ना है तो आप आउट है, आप इंडस्ट्री से बहुत जल्दी बाहर हो जाएंगे, आप ज़्यादा अरसा चल नहीं पाएंगे उस एरिया में, उस सेक्शन में, उस डिपार्टमेंट में या उस प्रीमिसेस में। तो मैं जो आज फोकस करूंगा इसके अंदर वो मैं देखूंगा कि मैं आपको बताऊंगा कि इंडस्ट्री के एक्सपीरियंस को शेयर करते हुए कि आपका जो X factors की क्वालिटीज़ जो हैं, जिसको हम behaviour वाइज कहेंगे, जिसको हम attitude वाइज कहेंगे, उस पर हम थोड़ी सी बात करेंगे कि यानी जो X factors हैं आपका attitude वाइज आपको किस एंगल पे होना चाहिए, किस पॉइंट पे आपको होना चाहिए जो आपको इंडस्ट्री में ग्रो करने में हेल्प आउट करेगा। तो हम देखते हैं इसको कुछ पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे। वैसे तो इस पर ऐसा टॉपिक है कि बहुत लंबी बात की जा सकती है, लेकिन मैं कुछ सेलेक्टेड पॉइंट्स जो बड़े इंपॉर्टेंट है उसको देखते हुए चंद एंगल से पे बात करूंगा। तो बड़े इंपॉर्टेंट है, कोई उन, उनके लिए भी है जो इंडस्ट्री में फ्रेश हैं और जो इंडस्ट्री में ऑलरेडी एक्सपीरियंस्ड लोग हैं जो काम कर रहे हैं, उनके लिए भी बेनिफिट पॉइंट्स है, उनको भी इनको कंसिडर करना चाहिए इन एक्स फैक्टर्स को attitude को सामने रखते हुए, तो ताकि वो भी आगे ग्रो करें। जाहिर है ये वो चीज़ें हैं अगर आपके अंदर नहीं है तो आप इंडस्ट्री में आगे नहीं जा सकते हैं, आप आ, बहुत जगहों में प्रॉब्लम फेस करेंगे जिसको हम अभी थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। अगर नंबर हम बात करें तो आ, आपका जो behaviour है, जब behaviour हम behaviour with your colleagues, अगर आपका यानी आपका कोलीग के साथ behaviour attitude कैसा है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। आप किसी जगह पर भी काम कर रहे हैं, किसी डिपार्टमेंट में, सेक्शन में, आपका behaviour आपके कोलीग्स, आपके सबॉर्डिनेट के साथ, आपके सीनियर्स के साथ हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। कभी भी आप नेगेटिव behaviour नहीं रखेंगे, यानी किसी भी एरिया में किसी भी पॉइंट पे आप किसी के साथ उलझे मत। ठीक है, प्रॉब्लम्स इंडस्ट्रीज में आते हैं, याद रखिएगा, लेकिन आपने उनको पॉजिटिव वे में रखना है। आपकी थिंकिंग, आपकी थॉट पॉजिटिव है, आप प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं तो आप ग्रो करेंगे, चाहे आपकी अगर एक्सपर्टीज थोड़ी कम ही क्यों ना हो। तो इंडस्ट्रीज़ के अंदर जो है ना, इंडस्ट्रीज जब आपकी ग्राफिंग करती है ना, आपको कैलकुलेट करती है, आपकी पर्सनैलिटी को जब इंडस्ट्रीज क्या कहेंगे उसको रेक्टिफाई जब करती है, आपके इंडस्ट्री आपकी पर्सनैलिटीज़ को जज करती है तो सिक्सटी परसेंट जो है ना आपका behaviour काउंट हो रहा होता है और फोर्टी परसेंट आपकी technical expertise है। यानी सब में सिंपल वर्ड में कि बदतमीजी तो इंडस्ट्री के अंदर एक्सेप्ट ही नहीं है, ज़ाहिर सी बात है। वो किसी भी एंगल से, चाहे सीनियर सीनियर हो जूनियर हो, कोई भी पर्सन इस चीज़ को कैरी किए हुए हैं तो वो इंडस्ट्री में ज़्यादा असर चल नहीं सकता है। उस behaviour में, उस डिपार्टमेंट में, उस किसी जगह पे हो, उसके उसके सर्वाइवल बहुत मुश्किल हो जाता है। यानी आपका behaviour आपके कोलीग के साथ परफेक्ट होना चाहिए, हमेशा पॉजिटिव वे में। अगर आपको प्रॉब्लम फेस करने भी पड़ जाते हैं किसी कोलीग के एंड से, लेकिन आपने चलना है पॉजिटिव वे में, याद रखिएगा, चाहे आपका सीनियर हो या जूनियर हो या आपका कोई भी आपके साथ काम करने वाला हो। तो अगर किसी भी एंगल पे आप नेगेटिव रखते हैं तो आप आउट हो जाते हैं, आपके साथ प्रॉब्लम आ गई, ग्रोथ में प्रॉब्लम आएंगे। अगर आपकी, और लेकिन अगर आपको कंप्लेनिंग वे में रखते भी हैं, आपका कंप्लेनिंग वे ही है attitude भी, लेकिन आप चलेंगे थ्रू प्रॉपर चैनल, प्रोफेशनल वे में इस चीज़ को लेके चलेंगे, professional attitude आपके अंदर होना चाहिए। फिर सेकंड अगर हम देखते हैं behaviour विद your boss, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैं कहता हूँ आपका behaviour आपके बॉस के साथ बिल्कुल अलाइन होना चाहिए। आपके अंदर ये एबिलिटीज़ होनी चाहिए जजमेंट की, आप ये जज कर सकते हो कि जिस जगह पे आप काम कर रहे हैं वहाँ का एनवायरनमेंट कैसा है। अगर आप उस एनवायरनमेंट के लिहाज से नहीं चलेंगे, ज़ाहिर है हर इंसान का एक टेम्परामेंट होता है ना, आप एक आपका अपने पर्सनैलिटी का एक टेम्परामेंट है। इसी तरह एक वहाँ डिफरेंट लोग जो काम कर रहे हैं उनके अपना अपना टेम्परामेंट है, और ये दो टेम्परामेंट के लोग वहाँ होते हैं, और फिर एक इंडस्ट्री का अपना एक टेम्परामेंट, एक कल्चर, एक सिस्टम बिल्ड होता है। आपको इन के साथ चलना पड़ता है कि आपको देखना होता है कि उस जगह पे एक सिस्टम क्या बना हुआ है। सिस्टम को जज करना बहुत बड़ी, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, और सिस्टम को अडॉप्ट करना। बियरिंग कैपेसिटी आपके अंदर बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, यानी आपको बॉस को समझना है कि बॉस किस मिजाज का है। हर किस, किस तरह के बॉस आपके पास होते हैं, <laughs> इंडस्ट्री में डिफरेंट टाइप के बॉस होते हैं, और इसी तरह आपके कोलीग भी डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो एक से एक अच्छा भी आपको मिलेगा, एक से एक बुरा भी मिलेगा। मैं अल्फाज की गहराई में नहीं जाऊंगा तो अल्फाज कहीं और चले जाएंगे। तो हर तरह के लोग आपको मिलते हैं, तो आपको उनको पॉजिटिव वे में लेके चलना है। अगर आप आपको कोई नेगेटिव सामने वाला मिलता है लेकिन आप भी उसको नेगेटिव वे में चलेंगे तो दोनों क्लैश आएगा, जाहिर सी बात है, तो आपकी ग्रोथ रुक जाएगी। यानी बॉस सही हो या गलत हो, आपको उसको लेके चलना है। अगर आप बॉस के एंटी जाएंगे तो इम्पॉसिबल है आप उस इदारे में ग्रोथ कर सके, क्योंकि आप बॉस के डिपेंडेंट है। याद रखिए, आपकी ग्रोथ का दारोमदार जो है ना बॉस के थ्रू ही हो रहा होता है, और 90% बॉस पर डिपेंडेंट हो रहा होता है। बाकी एच आर एच आर दूसरी चीज़ें देख रही होती है, लेकिन वो भी देखती है तो आपके बॉस के थ्रू देखती है, आपकी कोई भी एक्टिविटी थ्रू बॉस आगे जाती है। तो बॉस के साथ आपने हमेशा अलाइन करके रखना है, चाहे बॉस कितना ही बुरा हो, कितना ही ख़राब क्यों ना हो, लेकिन लेकिन आपने अलाइनमेंट करके चलनी है, आपने सही चलना है। अगर आपके अंदर टेम्परामेंट नहीं, क्योंकि उसको अगर बॉस ख़राब भी है ना, तो आपने आपके अंदर वो बियरिंग कैपेसिटी होनी चाहिए कि आप उसको कैसे बियर कर सकते हैं। यानी आपने अपने अंदर ये स्टेमिना बढ़ाना है कि गलत चीज़ों को कैसे अडॉप्ट करें, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि बॉस हमेशा सही कह रहा हो, नाइन्टी परसेंट बॉस गलत भी कहते हैं ना।
तो ऐसी जगह पे आपको मिलेंगे तो लेकिन आपने उसको एब्जॉर्ब करना है तो जब भी आप आगे जाएँगे। तो मैं वीडियो बनाऊँगा कि इस पर भी बाद में कि बॉस किस मिजाज के होते हैं और डिफरेंट लोग किस मिजाज के आपको मिलते हैं, उन सबको लेके आपको चलना होता है। नंबर दो हो गया बॉस के पर फिर आपका जिस एरिया में आप काम कर रहे हैं, जिस प्रेमिसेस में आपके होते हैं, वहाँ का जो आपका कॉन्टैक्ट सिर्फ अपने डिपार्टमेंट के लोगों के साथ तो है ही है, लेकिन कंपनी के अंदर, फैक्ट्री के अंदर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं। आपका behaviour, आपका attitude उन तमाम डिपार्टमेंट के लोगों के साथ प्रोफेशनल होना चाहिए। कभी भी आप किसी के साथ क्लैश वाला behaviour नहीं रखेंगे, ठीक है। मैं मैं कहूँगा कि never clash with any person. किसी पर्सन से आपने क्लैश डायरेक्टली नहीं करना है, आपने फॉरम पे कभी भी क्लैश नहीं करना है, ये आपका इंतहाई नेगेटिव काउंट होगा। आपको किसी भी एंड से प्रॉब्लम आता है, चाहे बॉस के एंड से हो, अपने कोलीग के एंड से हो, या डिपार्टमेंट के दूसरे कोलीग्स हो, सारे कोलीग्स होते हैं ना आपके, आपके अपने कोलीग्स तो आपके डिपार्टमेंट के हो गए, लेकिन दूसरे डिपार्टमेंट के भी आपके कोलीग्स होते हैं। किसी भी एरिया के कोलीग से आपको किसी का क्लैश होता है तो आप एक चैनल को अप्लाई करें, चैनल को समझें। यानी आपने कोई कंप्लेनिंग करनी भी है किसी के एंड से, ज़ाहिर है हर वक्त तो हर चीज़ सही नहीं होती ना, बहुत चीज़ें गलत भी होती है, एक्सेप्टेड होती है, एक्सेप्टेड नहीं भी होती। जो एक्सेप्टेड नहीं है, अगर आप आपके पास बियरिंग कैपेसिटी ख़त्म हो गई है, यानी बर्दाश्त का मादा ख़त्म हो गया, तो फिर अगर कोई कंप्लेन करनी भी है तो आप थ्रू चैनल करें, डायरेक्ट खुद क्लैश में कभी भी नहीं आए। पर्सनैलिटी टू पर्सनैलिटी आप अगर डायरेक्ट क्लैश में आएंगे तो आप नेगेटिव काउंट होंगे हमेशा याद रखिए, चाहे आप सही भी क्यों ना हो। कंपनी इस चीज़ को कहती है कि you are negative. तो हमेशा पॉजिटिव वे में चले, यानी चैनल के थ्रू अगर आप चले अपने बॉस को इंटीमेट करें, बॉस के फिर एच आर एडमिन मौजूद है, सारे डिपार्टमेंट होते हैं चीज़ को टैकल करने के लिए। लेकिन वो फिर वही बात है कि अगर डिपार्टमेंट भी के अंदर भी बहुत सारी खराबियाँ हैं तो फिर आप बेबस हैं, फिर आप बेबस हो जाते हैं। ये हर लेवल पे होता है। या प्रेमिसेस छोटी सी कंपनी भी एक पूरा मुल्क होता है ना, जैसे मुल्क सियासतदान होते हैं, इसी तरह छोटी कंपनी भी जो होती है, कोई भी बड़ी कंपनी छोटी जो भी है, वो एक छोटा सा एक सिस्टम होता है वहाँ पे, वहाँ हर तरह के लोग, हर लेवल के लोग होते हैं। एक से एक अच्छा मिलेगा, एक से एक खबीस भी मिलेगा, याद रखिएगा। तो इन एक से एक अच्छे को तो आपने लेके चलना ही है। आप अपना मिजाज हमेशा अच्छा न रखें कि आप अच्छे तो ज़रूरी नहीं है कि आपको हमेशा कोई अच्छा मिले, एक से एक कमीना भी आपको मिलेगा। तो उन सबको लेके आपको चलना होता है। तो थोड़े अल्फाज मेरे उस तरफ जा रहे हैं, लेकिन आपने इन सबको लेके चलना है। तो जब भी आप इंडस्ट्री के अंदर ग्रोथ करते हैं, यानी आपका अपने डिपार्टमेंट के दूसरे लोगों के साथ भी behaviour आपका पॉजिटिव होना चाहिए। नेवर क्लैश विद एनीबडी। अगर आपका सीनियर के साथ क्लैश है तो आप तो वैसे ही गए। अगर आप किसी फॉरम पे किसी सीनियर से क्लैश कर लेते हैं, उलझ जाते हैं, तो चाहे आप सही क्यों ना हो, तो इंडस्ट्री के एनवायरनमेंट में आप गलत काउंट हो गए। ये कल्चर बिल्ट है ना हर जगह का, बहुत सी जगहों का एक मिजाज होता है, एक कल्चर होता है। कॉर्पोरेट के अंदर सिस्टम मौजूद होता है कि भाई कि सीनियर से आप कैसे क्लैश किया आपने, सीनियर से आपने कैसे उलझे या बदतमीज़ी की। याद है कि बदतमीज़ी का वर्ड आ गया तो इंडस्ट्री के अंदर बदतमीज़ आदमी तो किसी सूरत बर्दाश्त ही नहीं होता ना। आपकी एक्सपर्टीज़ मैं हमेशा कहता हूँ और हमेशा कहता आता रहा हूँ कि अगर आपकी एक्सपर्टीज़ वन टेन परसेंट भी क्यों क्यों ना अपने काम में आप एक्सपर्ट 110 परसेंट क्यों ना है, लेकिन आप बदतमीज़ हैं, अगर आपका attitude ठीक नहीं है, behaviour ठीक नहीं है लोगों के साथ, तो आप ज़्यादा अरसा वहाँ रह नहीं सकते हैं, क्योंकि वहाँ इंडस्ट्री में इंटरनली और आउटसोर्स भी सिस्टम मौजूद होता है जो इन चीज़ों को जज करता है, तो वो किसी वक्त भी आपको बाहर कर देगा एक एक पर्टिकुलर टाइम के बाद। आप लॉन्ग टर्म नहीं चल सकते बदतमीज़ attitude के साथ, ये याद रखिएगा मेरी बात। ये आपकी ग्रोथ में बड़ा नेगेटिव फैक्टर रहेगा, हमेशा एक बारियर रहेगा अगर आपका attitude behaviour नेगेटिव है, ठीक है। और फिर अगला एक पॉइंट होता है कि आपने हाइपर नहीं होना किसी भी केस में, आ, किसी भी जगह पे काम करते हुए। देखिए behaviour होता क्या है, यानी अब आप कोई चीज़ देखें सामने गलत या सही, तो उस पर आपका रिएक्ट क्या होता है, आप किस तरह उस चीज़ को बिहेव करते हैं, यही आपका behaviour है, यही आपका attitude है। तो आपने कभी हाइपर नहीं होना, चाहे सिचुएशन कोई आपके मिजाज के ख़िलाफ़ हो या आपके मिजाज पे हो, हमेशा आपकी सिचुएशन आपकी आइडल आपको नहीं मिलेगी। इंडस्ट्री में आपको आइडल नहीं मिलेगी। ये कोट जो बदतमीज़ी का और ये जो मैंने वर्ड यूज़ किया ना, ये मैं जब यूनिवर्सिटी के ज़माने में होता था तो ये हमने उस वक्त सीखी थी। ज़ाहिर है वो यूनिवर्सिटी का ज़माना था, हम खुद एक प्रोफेशनल इन्वायरमेंट तो नहीं देखा हुआ था, तो हमारे सीनियर बॉसेस हुआ करते थे, टीचर्स हुआ, उन्होंने हमें ये अल्फाज, ये जो जुमले कहे थे कि आज तक मेरे दिमागों में नक्श है कि जब आप प्रोफेशनल इन्वायरमेंट में आएंगे तो एक से एक कमीना आपको मिलेगा। तो ये जब हम इंडस्ट्री में पंद्रह साल गुजारे तो हमने कहा एक से एक तो नहीं है, तो दस से दस कमीने हमने देखे। तो <laughs> बहुत तरह के लोग आपको नज़र आते हैं, तो इन सबको आपको एब्जॉर्ब करना होता है। ऐसा नहीं कि जो इस नेगेटिव लोग आपको जो मिले हैं तो इनको आप साइड पर करें या छोड़ दें या काम नहीं करना है। काम तो आपको उनके साथ करना है, लेकिन ये आपके वे ऑफ वर्किंग होगा, आपका behaviour है कि आपने उन लोगों को लेके कैसे चलना है। तो मिजाज के लोग मिलेंगे, मिजाज के नहीं भी मिलेंगे, सबके साथ आपने एक हम्बल वे में आके जाना है, कभी हाइपर नहीं होना। चाहे मैं वही बात कर रहा था हाइपर की, क्या आप आपको ना ये behaviour नहीं शो करना है कि मैं ये चीज़ एक्सेप्ट नहीं कर सकता, नेवर। आपने एक हम्बल वे में, एक प्रोफेशनल वे में उस चीज़ को टैकल करना है। कोई चीज़ अगर आपके एंटी टेम्परामेंट भी आ जाए तो। तो ये ये सारे पॉइंट्स को आपने सामने रखते हुए जब इंडस्ट्री में आपका ये वो xfactor है, देखें आप टेक्निकली वाला फैक्टर तो अपनी जगह है, वो तो आप इंडस्ट्री में सीखेंगे, लेकिन ये चीज़ें कोई आपको बिठा के सिखाता बहुत बड़े बड़े कॉर्पोरेट में है, जहाँ पे आपकी मॉरल कैरेक्टर की ट्रेनिंग होती है। लेकिन छोटी जगह पे आपको खुद अपने आप को मिजाज को चेंज करना है। अगर आप अपने मिजाज को इस वे पे नहीं लाएंगे, इन X factors ये आपके अंदर नहीं है, तो फिर आप आगे इंडस्ट्री में जा नहीं सकते, आप आगे चल नहीं सकेंगे ज़्यादा अरसे तक। ठीक हो गया। और फिर थोड़ा और आगे देखें इन पॉइंट्स को, तो नेवर रिफ्यूज़ एनी task, यानी किसी task को आपने रिफ्यूज़ नहीं करना। याद रखें इंडस्ट्री के अंदर आपकी एक रूटीन जॉब है, आपका एक डिस्क्रिप्शन, एक टाइटल है, आपको एक जेडी दी गई है, आपको जॉब डिस्क्रिप्शन दी गई है कि ये, ये आपके काम है, ये डेजिग्नेशन आपका ये ये। लेकिन कभी भी आ, देखें बॉस की तरफ से और अपर बॉस की तरफ से, टॉप मैनेजमेंट की तरफ से कभी भी आपको कोई नया task भी मिल सकता है आपकी रूटीन जॉब के साथ भी, तो आपने उस काम से मना नहीं करना है।
जिस दिन आपने उस काम से मना किया तो वो आपका आपका डाउनफॉल शुरू हो जाएगा। तो इंडस्ट्री में डिफरेंट task भी दिए जाते हैं जो आपके मिजाज के ख़िलाफ़ भी हो सकते हैं। आपका मिजाज है कि मैं पाँच बजे मैं घर चला जाऊँ, सुबह आऊँ पाँच बजे, नेवर। इंडस्ट्री का ये मिजाज नहीं है। इंडस्ट्री का टेम्परामेंट ये है कि भाई आप आएँ तो आपको किसी वक्त भी लेट सीटिंग भी करनी पड़ सकती है, आपको ओवरनाइट भी काम करना पड़ सकता है। तो ये task डिफरेंट आपको दिए जा सकते हैं कि आप को ये मैं मैं करके दिखाएँ। आपके रूटीन जॉब तो एक साइड पे ही है ना, रूटीन जॉब तो आप तो करनी ही करनी है। कंपनी कहती है हम इसको आपको पैसे देते हैं, ठीक है, तो ये कंपनी का मिजाज है। लेकिन इसके साथ जो एडिशनल काम है वो कंपनी के लिए आपके आपकी लॉयल्टी शो करता है कि आप डिफरेंट task को किस तरह लेके चलते हैं। तो वो वाले फैक्टर का भी आपने नहीं छोड़ने, यानी आपको कोई डिफरेंट task दिया जाता है बॉस के एंड से, टॉप मैनेजमेंट के एंड से, तो कभी आपने उससे मना नहीं करना है, नेवर रिफ्यूज़। आइए उसको उसको वार्म आर्म से आप लें, वार्मली उसको एक्सेप्ट करें, यस I will do. तो ये आपका behaviour होना चाहिए पॉजिटिव काउंट से, यानी डिफरेंट अगर task को मिले उनको कभी आपने मना नहीं करना है। अगर आप रिफ्यूज़ करते हैं, आप तो मना कर देंगे फ़ौरन पे, कोई आपको ज़बरदस्ती नहीं करेगा, ठीक है, लेकिन आपकी ग्रोथ में ये बहुत बड़ा हर्डल क्लियर हो जाएगा। अगर आपको नया task मिल भी जाता है, आपको रिफ्यूज़ कर देंगे, आपको कोई ज़बरदस्ती नहीं करेगा, दूसरे दिन आपको गेट पे भी नहीं खड़ा कर देगा कि आप कल से मत आइएगा अगर अच्छा कोऑपरेट है। लेकिन आपकी जो फाइल है ना वो ख़राब हो जाएगी, आपकी जो ग्रोथ की फाइल है वो एक्स फैक्टर से माइनस हो जाएगी, वो आपको ग्रोथ के लिए बड़ा बारियर खड़ा कर देगी आगे जाके, ये आपके रिकॉर्ड में फाइल हो जाती है, ठीक है। और ये फैक्टर हो गए, थोड़ा और आगे चलें, और भी चीज़ें हैं, बहुत सारी बातें हैं। तो हमेशा आपको फिर बात आती है लॉयल्टी की। कंपनी के साथ हमेशा लॉयल रहें, कंपनी के साथ हमेशा लॉयल रहे, और सेकंड अपने बॉस के साथ हमेशा लॉयल रहे। अगर आप बॉस के एंटी जाते हैं तो आप उस प्रेमिसेस में तो कभी भी तरक्की नहीं कर सकते, क्योंकि आप बॉस के एंटी होंगे, अगेंस्ट होंगे तो समझे आपकी ग्रोथ है ही नहीं, क्योंकि आपका इंक्रीमेंट, आपके अप्रेजल बॉस के एंड से जा रहे होते हैं। आपका जो इमीडिएट बॉस होता है वही आपको हर चीज़ में रिकमेंडेशन करता है। आपके टेक्निकल रिमार्क्स, आपके बारे में जो रिमार्क्स है उसे बॉस ही आगे पेश कर रहा होता है। तो कभी भी बॉस के साथ हमेशा आप लॉयल रहें, बॉस को समझें, चाहे बॉस आपके मिजाज का ना हो। याद रखिएगा, ज़रूरी नहीं कि बॉस आपके मिजाज का ही आपको मिले। अगर बॉस आपके मिजाज का भी नहीं है तो आपने उसको एब्जॉर्ब करना है, आपके अपने बॉस के पास सॉफ्ट कॉर्नर बिल्ड करना है। कभी ऐसा होता है ना कि बॉस आपके मिजाज का नहीं है और आप बॉस के मिजाज के नहीं है, तो सक्सेस इसी में है कि आप इन दोनों चीज़ों को समझें, एक्सेप्ट करें, क्योंकि बॉस तो सीनियर है, आप तो जूनियर है। बॉस का समझना कोई मैटर नहीं करता उसके लिए, लेकिन आपका उसको समझना बड़ा मैटर करता है, क्योंकि आप उस जगह पे आए। बॉस के लिए नो मैटर। देखिए सबऑर्डिनेट अगर कंसिडरेशन में नहीं आ रहा नो मैटर लेकिन सबॉर्डिनेटेड के लिए बॉस का कंसिडरेशन में आना बहुत ज़रूरी है। सबॉर्डिनेटेड के लिए जूनियर के लिए बॉस का समझना बहुत ज़रूरी है। बॉस के लिए जूनियर का समझना कोई मैटर नहीं रखता, अगर नहीं भी है तो नो प्रॉब्लम आल्दो के बॉस के लिए प्रॉब्लम आते हैं सामने, लेकिन वैसे नहीं आते जैसे जूनियर के लिए सामने प्रॉब्लम आते हैं। इसलिए जूनियर को अपने बॉस के साथ लॉयल होना बहुत ज़रूरी है। ठीक? फिर थोड़ा और आगे देखें तो नेवर शो नेगेटिविटी यानी आप किसी काम में, किसी एरिया में, किसी प्लेसमेंट पे कंपनी के एंड से कोई नेगेटिविटी शॉर्ट नहीं करनी। यानी never talk about the company for the negative points यार देखो इंडस्ट्री के अंदर बहुत सारे फेलियर्स भी होते हैं, लेकिन आपने उस पर बात नहीं करनी जगह जगह पे। आप कैंटीन में बैठे हैं, किसी मीटिंग से बैठे हैं तो कभी भी किसी जगह पे आपने कंपनी के बारे में प्रीमिसेस के बारे में कभी भी नेगेटिविटी शो नहीं करनी, कभी भी लूज टॉकिंग नहीं करनी कि कंपनी मेरे साथ तो ये कर रही है और उसके साथ तो ये कर रही है। कंपैरेटिवली आपने नहीं चलना, आपने कंप्लेन इस एंगल से करेंगे तो आपके लिए नेगेटिविटी काउंट होती रहेगी। आप पॉजिटिविटी रखें हमेशा और कंपनी के साथ लॉयल रहें। कंपनी के साथ कभी नेगेटिविटी शो नहीं करें, कंपनी को कभी भी नेगेटिव नेगेटिव attitude एक्सेप्टेड नहीं होता। ये भी उसी बदतमीज़ी वाले ज़ुमरे में आता है। तो तो बदतमीज़ आदमी तो वैसे भी इंडस्ट्री में किसी भी एंगल से किसी भी तरह और किसी भी लेवल पर एक्सेप्टेड नहीं है, चाहे वो जूनियर हो, चाहे वो सीनियर हो, चाहे वो ऑफिसर हो, चाहे वो बॉस हो, चाहे डायरेक्टर हो या कोई भी हो। अगर वो बदतमीज़ है तो ऊपर वाले बॉस की नज़र में वो हमेशा नेगेटिव काउंट रहेगा और वो कभी भी वहाँ से जा सकता है। नेगेटिव मतलब सिंपल वर्ड ये है कि इंडस्ट्री के अंदर बदतमीज़ attitude कभी भी एक्सेप्टेड नहीं है। ये अपने अंदर से आप निकाल दें, यानी बदतमीज़ी वाला फैक्टर अपने अंदर से निकाल दें, चाहे आपका behaviour, चाहे आपकी डीलिंग जूनियर के साथ हो, चाहे सीनियर के साथ हो, तो आपका behaviour प्रोफेशनल होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। ठीक हो गया। यानी कंपनी के बारे में टॉकिंग नहीं करनी, कहीं भी जगह बैठे तो नेगेटिव बातें कंपनी के बारे में नहीं बोलनी, ना ही कंपनी के बारे में, ना किसी और कोलीग के बारे में। हमेशा पॉजिटिव रहें। ये पॉजिटिविटी जो है ना आपको आगे ले जाएगी। ये वो फैक्टर, ये वो X factors हैं जो आपके अंदर छुपे होने चाहिए, जो आपको आगे ले जाएंगे। ठीक है, आखिर में मैं फिर यही कहूँगा कि पॉइंट्स तो बहुत सारे हैं कि बी पॉजिटिव। हमेशा इंडस्ट्री में किसी भी जगह पे आप काम कर रहे हैं, पॉजिटिव माइंड थिंकिंग के साथ काम करें। आपकी थॉट पॉजिटिव हो, प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले आप हो रहे हैं। वो दो कोट्स कहते हैं ना, be a fixer not a finger pointer. यानी हर वक्त कंप्लेनिंग attitude भी आपका नहीं होना चाहिए, या ये प्रॉब्लम से वो प्रॉब्लम से, नेवर। आप प्रॉब्लम्स हर जगह होते हैं, लेकिन आपको वे ऑफ वर्किंग आपका पॉजिटिव होने चाहिए, प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला होना चाहिए। ठीक है, आपका attitude प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला होना चाहिए, ना कि सिर्फ कंप्लेन करने वाला होना चाहिए। तो इवन सिंपल ये कहूँगा कि भाई आपका जो attitude है ना, टेक्निकल वाला attitude से ज़्यादा मैटर करता है। तो इंडस्ट्री में जो ग्रोथ करने वाले एक्स फैक्टर, जो मैं एक बात कहूँ, निचोड़ कहूँ, समराइज़ करूँ, जो एक्स फैक्टर जो आपको इंडस्ट्री में ग्रोथ देते हैं, आपको डेवलपमेंट देते हैं, एक लिहाज से नंबर एक क्या है, technical expertise आपकी, आपकी टेक्निकली कितने स्ट्रॉन्ग है आप, वो आपको आगे ले जाती है, ठीक है। और दूसरा है आपका attitude कितना स्ट्रॉन्ग है, आप attitude कितना पॉजिटिव है, आपका behaviour कितना अच्छा है। आपका टेक्निकल वाले attitude जो है वो अगर थोड़ा कम भी है तो आप इंडस्ट्री में चलते रहेंगे, लेकिन अगर आपका ये behaviour वाला जो फैक्टर है, behaviour वाला X फैक्टर है, ये अगर बिल्कुल नेगेटिव है या बिल्कुल माइनस है तो आप इंडस्ट्री में किसी सूरत भी तरक्की नहीं कर सकते, आप कभी भी ग्रोथ नहीं कर सकते। ठीक हो गया। ये फ्रेंड्स वो क्रिटिकल पॉइंट्स हैं जिनको मैंने थोड़ा सा डिस्कस किया अपने उन लोगों के लिए। ज़ाहिर है मैं इन्वायरमेंट के हवाले से भी डिस्कशन करता हूँ और उन पॉइंट्स को भी डिस्कस करता हूँ जो किसी भी इंडस्ट्री में आ, काम करने वाले लोगों के लिए बेनिफिशियल होते हैं, जो चाहे वो जूनियर हो, चाहे न्यू कमर हो, चाहे वो ऑलरेडी सीनियर हो वहाँ पे जॉब कर रहा हो, क्योंकि ये मैं सारी चीज़ें देखती हैं इंडस्ट्री के अंदर, जिन लोगों की ग्रोथ में प्रॉब्लम्स आते हैं वो इन इन वजूहात की वजह से, इन X factors की वजह से आते हैं। तो हम ये वीडियो को यहाँ क्लोज करते हैं। ये वो सारे X factors थे जो आपके अंदर होना, पॉजिटिव वे में होना बहुत ज़रूरी है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिए। तो मिलते हैं फिर किसी और टेक्निकल बात, डॉक्यूमेंट या किसी टेक्निकल चैप्टर के ऊपर। Thank you, अल्लाह हाफिज़।